नमस्कार बच्चों, e-हिंदीशाला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए आज की कक्षा की शुरुआत करें। आज हम पढ़ने जा रहे हैं श्री साहिर लुधियानवी के द्वारा लिखा गया गीत साथी हाथ बढ़ाना। साथी हाथ बढ़ाना गीत उन्होंने फिल्म नया दौर के लिए लिखा था। आज हम इस गीत को गाएंगे, साथ ही साथ इसका भावार्थ जानेंगे, शब्दार्थ, बहुविकल्पीय प्रश्न और प्रश्नोत्तर पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करें। गीत आरंभ करने से पहले मुझे एक बात बताइए, जो ये आपको किसान दिखाई दे रहा है, यदि ये अकेला खेत में काम करे तो उसे काम करने में ज़्यादा समय लगेगा या कम लगेगा? थकान ज़्यादा होगी या कम होगी? और फसल कैसी होगी? और यदि ये सभी लोग मिलकर एक दूसरे के सहयोग से काम करें तो कितना समय लगेगा? क्या इन्हें थकान ज़्यादा होगी, काम करने में ज़्यादा समय लगेगा और फसल ज़्यादा अच्छी होगी या नहीं होगी? ध्यान से सोचिए। बिल्कुल ठीक समझे आप। यदि एक व्यक्ति अकेला काम करता है तो उसे थकान भी होती है, काम करने में समय भी लगता है और ज़रूरी नहीं कि जो उसका उत्पादन हो, जो वो काम करके जो उसका रिजल्ट मिल रहा है उसको, वो अच्छा हो। लेकिन यदि सब लोग एक दूसरे के सहयोग से काम करते हैं, मिलकर काम करते हैं, तो थकान भी कम होती है, समय भी कम लगता है और प्रोडक्शन जो है यानी उत्पाद है वो भी बहुत अच्छा होता है। तो हमारा जो ये गीत है उसका भी यही संदेश है कि हमें मिलकर काम करना है, एक दूसरे का सहयोग करना है, मिलकर आगे बढ़ना है और कोई पीछे छूटना नहीं चाहिए। तो गीत की शुरुआत करने से पहले हम गीतकार के बारे में भी जान लेते हैं। इस गीत को लिखा है साहिर लुधियानवी जी ने, जिनका जन्म 8 मार्च सन 1921 में लुधियाना के एक ज़मींदार घराने में हुआ था। उनकी शिक्षा लुधियाना के ही खालसा हाई स्कूल में हुई। सन 1943 में ये लाहौर चले गए। उसी वर्ष उन्होंने अपना पहला कविता संग्रह तलखियाँ छपवाया। सन उन्नीस सौ उनचास में वे दिल्ली आ गए। कुछ दिन दिल्ली में रहने के बाद ये मुंबई चले गए। वहाँ इन्होंने फिल्मों में अपना भाग्य आजमाया और आज़ादी की राह पर जो सन उन्नीस सौ उनचास में पहली बार उन्होंने गीत लिखा। साहिर लुधियानवी ने नया दौर, बाजी, प्यासा, फिर सुबह होगी, कभी कभी जैसी लोकप्रिय फिल्मों के लिए गीत लिखे। उनसठ वर्ष की अवस्था में 25 अक्टूबर सन 1980 को दिल का दौरा पड़ने से इनका देहावसान हो गया। चलिए गीत पढ़ते हैं, गीत गाते हैं और गुनगुनाते हैं।
साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीस झुकाया। फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें, हम चाहें तो पैदा कर दें चट्टानों में राहें, साथी हाथ बढ़ाना। चलिए अब जानते हैं इन पंक्तियों का भावार्थ। इस गीत के माध्यम से गीतकार मेहनत करने वालों से कह रहा है कि हमें नए भारत के निर्माण के लिए काम करना होगा। मेहनतकश लोगों का हौसला बढ़ाते हुए गीतकार कहता है कि अकेले काम करने से एक इंसान बहुत जल्दी से थक जाएगा, इसलिए एक दूसरे की मदद के लिए हमें हाथ बढ़ाना होगा। हम मेहनत करने वालों ने जब भी मिलकर काम किया है तब असंभव कार्य को भी हमने संभव करके दिखाया है। जैसे पर्वत ने हमारी मेहनत के आगे अपना सिर झुका दिया और सागर ने भी हमें रास्ता दे दिया है। लगातार मेहनत करने से हमारे सीने और लोहे के समान मजबूत हो गए हैं और यदि अगर हम चाहें तो हम उन पर्वतों को काटकर उनमें से रास्ता बना सकते हैं। यहाँ पर जो मेहनत करने वाले मजदूर हैं, गीतकार ने उनका हौसला बढ़ाया है और कहा है कि मिलकर काम करो और नए भारत का निर्माण करो। आगे देखें। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की आज अपनी खातिर करना। अपना सुख भी एक है साथी, अपना दुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना। आइए जानें इसका अर्थ क्या है। गीतकार कहता है कि मेहनत तो हमारे भाग्य में ही लिखी हुई है, इसीलिए हमें मेहनत करने से घबराना नहीं चाहिए। कल तक हम अंग्रेज़ों और ज़मींदारों और धनी लोगों के लिए काम करते रहे, मेहनत करते रहे। आज हमें अपने लिए मेहनत करनी है, अपने नए भारत का निर्माण करना है, उसका समय आ गया है। हम मजदूरों के लिए सुख और दुख एक जैसे हैं। हम भलाई के रास्ते पर चल रहे हैं और हमारी मंजिल जो है वो सच्चाई के रास्ते पर चलकर ही हमें मिलेगी। इसीलिए हे साथी, एक दूसरे की मदद के लिए हाथ बढ़ाओ।
एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो जर्रा बन सकता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। साथी हाथ बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना। इन पंक्तियों के द्वारा जो गीतकार है उसने एकता के महत्व को दर्शाया है। उसका मानना है कि जिस प्रकार से एक बूंद के साथ और बूंदें मिलती चली जाएं तो वो नदी या सागर का रूप ले लेती हैं। एक अकेली बूंद का उतना कोई महत्व नहीं होता जितना कि जब बूंदें आपस में मिल जाती हैं तो वो उनकी एकता की ताकत क्या होती है कि वो नदी का या फिर सागर का रूप ले लेती हैं। उसी प्रकार से जो रेत का कण है उसका अपना कोई वजूद नहीं, बहुत छोटा सा होता है, लेकिन जब रेत के कण मिलते चले जाएं तो वो रेगिस्तान का रूप ले लेते हैं। उसी प्रकार से यदि हम देखें तो राई बहुत छोटी सी होती है, लेकिन यदि राई ढेर होती चली जाए, एक के ऊपर एक लगती चली जाए तो वो पर्वत का रूप ले लेती हैं। इसी प्रकार गीतकार कहता है कि यदि मनुष्य भी एक दूसरे का साथ देता चला जाए तो वो बड़े से बड़े लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, अपनी किस्मत को बदल सकता है और कठिन से कठिन कार्य को भी बड़ी सरलता से कर सकता है। इसीलिए गीतकार कहता है, हे साथी, एक दूसरे की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाओ और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक दूसरे का साथ दो। तो गीत बहुत प्यारा है, आशा करते हैं कि आपको पसंद आया होगा, आप भी मेरे साथ साथ गुनगुना रहे होंगे। तो ये तो थी गीत की बात, आइए अब जानते हैं इसके शब्दार्थ। सबसे पहला शब्द आता है सीस। यहाँ मजदूर बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं, गांव के हैं, इसीलिए उन्होंने देसी शब्दों का प्रयोग किया है। पूरे गीत में उर्दू और देसी शब्दों का प्रयोग आपको मिलेगा। सीस का अर्थ होता है शीश या फिर सिर। पर्वत यानी कि पहाड़ या पर्वत। फौलादी, फौलाद कहा जाता है लोहे को। ये जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, अरबी फारसी के शब्द यहाँ पर बहुत अधिक प्रयोग किए गए हैं। तो फौलाद का अर्थ होता है लोहा। फौलादी क्या हो गया? लोहे के समान मजबूत। लेख किस्मत को कहा जाता है, भाग्य को। तो लेख की रेखा यानी भाग्य में लिखा हुआ। गैरों, गैर पराये को कहा जाता है, तो गैरों हो गया परायों। खातिर यानी किसी के लिए। जब आप कोई कार्य करते हैं तो कहते हैं ना, इसके लिए, इसकी खातिर मैंने ये काम किया, तो खातिर का अर्थ हो गया के लिए। उसके बाद आता है इंसा। इंसा शब्द जो है ये भी उर्दू का है। इंसा का अर्थ होता है मनुष्य या आदमी। इसके बाद है कतरा। कतरा बूंद को कहा जाता है। जब एक से अधिक कतरे मिलते चले जाएं तो दरिया बन जाता है, अभी अभी हमने पढ़ा। इसके बाद है सेहरा। सेहरा यानी कि रेगिस्तान, जो कि रेत के कणों से बनता है।
अगला शब्द है मंजिल। मंजिल का अर्थ है लक्ष्य। कहते हैं अपनी मंजिल पाली, यानी कि अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। और अंतिम शब्द है वो है जर्रा। जर्रा यानी कि रेत का कण। जर्रे यदि मिलते चले जाएं तो क्या बनता है? बिल्कुल ठीक कहा आपने, रेगिस्तान। तो ये तो थे शब्दार्थ। आइए अब चर्चा करते हैं इसके प्रश्नोत्तर पर। चलिए देखें पहला प्रश्न क्या कहता है। पहला प्रश्न है, गीतकार इस गीत में किसे संबोधित कर रहा है, यानी वो किसके लिए गीत गा रहा है? गीतकार इस गीत में मजदूरों को संबोधित कर रहा है। मजदूर या फिर मेहनतकश जो भी हैं मनुष्य, उन सभी को वो संबोधित कर रहा है। दूसरा प्रश्न है, इंसान चाहे तो क्या कर सकता है? याद कीजिए, पंक्ति में लिखा हुआ था। बिल्कुल ठीक पहचाना आपने। इंसान चाहे तो अपनी किस्मत को यानी कि अपने भाग्य को भी अपने वश में कर सकता है। तीसरा प्रश्न, हमें मेहनत से क्यों नहीं डरना चाहिए? ये भी आपको इस गीत की किसी पंक्ति में अवश्य मिल जाएगा। ध्यान से सोचिए। हम्म, मुझे लगता है आप समझ गए होंगे कि इस मेहनत से हमें इसलिए नहीं डरना चाहिए क्योंकि मेहनत करके ही हम अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, हमारी मंजिल क्या है और हमारा रास्ता कैसा है? ये तो गीत की पूरी एक पंक्ति है, याद कीजिए। अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। तो उत्तर होगा, हमारी मंजिल सच की मंजिल है और हमारा रास्ता भलाई का रास्ता है, नेकी का रास्ता है। चलिए आगे देखते हैं बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, इस गीत के गीतकार कौन हैं? नौशाद, शमशेर बहादुर सिंह, साहिर लुधियानवी या सुभद्रा कुमारी चौहान? ध्यान से सोचिए, हमने किसकी जीवन के बारे में जाना था? बिल्कुल ठीक कहा आपने, साहिर लुधियानवी। अगला प्रश्न है, किसके सहारे मनुष्य अपना भाग्य बदल सकता है? हमने अभी अभी जाना है। बिल्कुल ठीक कहा आपने, भाग्य के सहारे, धन के सहारे, मेहनत के सहारे या फिर किस्मत के सहारे। आप अपनी भाग्य को कैसे बदल सकते हैं, सोचिए। मेहनत के सहारे। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना। चलिए अगला प्रश्न देखें। हमारा रास्ता कैसा है? साफ सुथरा है, पथरीला है, नेक है या बुराई का रास्ता है? ध्यान से सोचिए। बिल्कुल ठीक, अपना रास्ता नेक यानी कि भलाई का रास्ता है, हमारा नेक है रास्ता। अगला प्रश्न आता है, गीतकार ने एकता की शक्ति को किन उदाहरणों के द्वारा समझाया है? उसने कैसे बताया है कि एकता में ताकत है? रेत के कणों का उदाहरण देकर, पानी की बूंद के द्वारा, राई का उदाहरण देकर या फिर उपर्युक्त सभी। कौन से उदाहरण दिए हैं उन्होंने?
बिल्कुल ठीक समझ गए आप, उसने ये सभी उदाहरण दिए हैं तो हमारा होगा चौथा विकल्प सही, यानी कि उपर्युक्त सभी। अगला प्रश्न है, गीत में हाथ बढ़ाने के लिए क्यों कहा गया है? हाथ दिखाने के लिए, शक्ति को आजमाने के लिए, सहायता करने के लिए, या फिर हाथ जमाने के लिए, यानी कि थप्पड़ लगा देने के लिए? सोचिए जरा, ध्यान से सोचकर बताइए। बिल्कुल ठीक कहा आपने, चित्र में भी आप देख सकते हैं कि सहायता के लिए हाथ आगे बढ़ाने के लिए कहा गया है। अगला प्रश्न है, गीत में गैरों किसे कहा गया है? याद कीजिए, कल गैरों की खातिर की, आज अपनी खातिर करना, तो गैर कौन है यहाँ पर? अंग्रेज हैं, बाहर वाले हैं, या जमींदार हैं, या फिर एक और तीन दोनों विकल्प सही हैं? बिल्कुल ठीक पहचाना आपने, एक और तीन दोनों विकल्प सही हैं, क्योंकि भारत जब आज़ादी के लिए लड़ रहा था और आज़ाद हो चुका था, उस समय तक अंग्रेज़ों और ज़मींदारों के लिए मजदूरों ने काम किया था और आज़ादी के बाद वो अपने लिए, अपने देश के लिए काम कर रहे थे। तो यहाँ पर पहला और तीसरा दोनों विकल्प सही हैं, तो हमारा जो चौथा विकल्प है वो बिल्कुल ठीक है उत्तर। आइए अब जानें विस्तृत प्रश्नोत्तर के बारे में। पहला है, गीत में सीने और बाहों को फौलादी क्यों कहा गया है? हो सकता है ये प्रश्न भी आ जाए कि सीने और बाहों को कैसा कहा गया है, तब आप कहेंगे सीने और बाहों को फौलादी कहा गया है। लेकिन फौलादी क्यों कहा गया है? चलिए उत्तर देखें। सीने को फौलादी इसलिए कहा गया है क्योंकि दिन रात परिश्रम करने से उन मनुष्यों के जो सीने हैं और बाजुएं हैं वो फौलाद के समान मजबूत हो गए हैं। सीना मनुष्य की इच्छा शक्ति को दर्शाता है, दिखाता है। जब मनुष्य मेहनत करता है तब वो सबसे पहले सारी मुसीबत को अपने सीने पर ही झेलता है। बाहों को फौलादी इसलिए कहा गया है क्योंकि बाहों के सहारे ही मनुष्य ने मुश्किल से मुश्किल कार्यों को भी सफलता से पूरा किया है। इन्हीं बाजुओं के सहारे उसने पहाड़ों को काटकर भी रास्ते बनाए हैं, इसलिए उसके सीने और बाहें दोनों ही फौलाद के समान मजबूत हो चुके हैं। आइए अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न है, सागर ने रास्ता छोड़ा पर्वत ने शीस झुकाया, गीतकार ने ऐसा क्यों कहा है? सोचिए, सागर ने कब रास्ता छोड़ा था और पहाड़ ने कब सिर झुकाया? इसका तो सबसे अच्छा उदाहरण है जब राम की वानर सेना ने पत्थरों को एक एक करके डालते डालते एक पुल का निर्माण कर दिया। कहाँ पर? समुद्र पर। तो सोचिए रास्ता दिया कि नहीं दिया समुद्र ने? बिल्कुल दिया। तो उसी प्रकार से यहाँ देखते हैं क्या उत्तर होगा। गीतकार ने इन पंक्तियों के माध्यम से मनुष्यों के साहस और मिलकर काम करने की ताकत के बारे में बताया है। मनुष्य की हिम्मत के कारण ही हर असंभव कार्य को संभव किया जा सका है।
सागर पर पुलों का निर्माण, हवाई जहाज़ों का निर्माण, पर्वतों को काटकर रास्ता बनाना और दुर्गम स्थानों पर मार्ग बनाना मनुष्य की मेहनत और उसकी लगन का ही परिणाम है। इतने असंभव कार्य, सोचिए आज से कुछ सौ वर्षों पहले तक मनुष्य सोच भी नहीं सकता था कि वह आकाश में उड़ सकता है, जल में तैर सकता है बड़े से जहाज़ में, या फिर वो समुद्र के ऊपर पुल बनाने या उसके नीचे सुरंग बनाने का जो है असंभव कार्य कर सकता है। लेकिन ये सभी कुछ मनुष्य की मेहनत और लगन से संभव हो पाया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मिलजुल कर काम करने से क्या लाभ होगा? मिलजुल कर काम करने से कठिन काम भी सरल हो जाता है, काम जल्दी से जल्दी समाप्त हो जाता है, साथ ही साथ आपस में सहयोग करने की भावना का भी विकास होता है। कठिन कार्य भी सरल लगने लगता है, हमारी राह आसान हो जाती है और लोगों को उसमें जो लोग काम कर रहे होते हैं उनके मन में उत्साह का संचार होता है। ऐसा होने से देश का विकास भी जल्दी जल्दी होता है। तो हमारा देश विकास के पथ पर कब बढ़ेगा? जब हम सब लोग मिलकर काम करेंगे, एकजुट होकर रहेंगे। आइए अगला प्रश्न देखें। अंतिम प्रश्न है, ये गीत हमें क्या प्रेरणा देता है? तो आपने क्या सीखा इस गीत से? चलिए आइए देखते हैं। ये गीत हमें मिलकर काम करने की, एक दूसरे की सहायता करने की और देश के लिए मेहनत करने की प्रेरणा देता है। इस गीत के द्वारा हमें एकता और संगठन की ताकत के बारे में पता चलता है। ये गीत हमें यह सिखलाता है कि साथ मिलकर रहने और काम करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है। ये हमारे भीतर मेहनत से काम करने का जोश और उत्साह जगाता है। तो ये गीत सच में इतना अच्छा है, हम सभी को इससे सीख लेनी चाहिए। हमें आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए और देश को तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ाना चाहिए। आपस में लड़ने झगड़ने की बजाय एक होकर इतना अच्छा काम करें कि हमारा देश सबसे आगे हो, सबसे महान हो, फिर दोबारा से एक बार सोने की चिड़िया बन जाए। तो हमें आशा है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो बेल आइकन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। जल्दी ही आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए विदा चाहते हैं। विदा।